हेलो गाइस, मैं हूं काजल और आप देख रहे हो kajalkipregnancy। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूं आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे और आपकी प्रेगनेंसी भी काफ़ी अच्छी चल रही होगी। तो फ्रेंड्स, ladka hone पे शुरुआती महीने से आप कैसे जानोगे कि आपके गर्भ में ladka hone पे कौन-कौन से लक्षण जो है आपको नज़र आएंगे। अगर आप अभी माँ बनने ही वाली हैं या बनी हैं, पीरियड सिर्फ आपके मिस ही हुए हैं, तभी से आपको ऐसे लक्षण दिखने लगते हैं जो आपको बताते हैं कि आपकी आने वाली संतान जो है वो एक बेटा होगा। ladka hone पे फ्रेंड्स एक से लेके तीन महीने के बीच में, मतलब कि शुरुआती महीनों से मैं आपको बताऊंगी कि आपके अंदर अगर ये ये लक्षण दिखाई दे रहे हैं तो आपकी आने वाली संतान जो है वो एक बेटा होगा। क्योंकि फ्रेंड्स ये वो लक्षण हैं जो हमारे घर के बड़े बुजुर्ग सालों सालों से सुनते आ रहे हैं और बताते आ रहे हैं, और वो बात बहुत सारी गर्भवती महिला के ऊपर जो है सच होती आ रही है। तो फ्रेंड्स, अगर आप भी जानना चाहते हैं कि ladke hone के शुरुआती महीनों से लक्षण जो है वो कौन से होते हैं, तो आप इस वीडियो को पूरा एंड तक ज़रूर देखिएगा, तभी आपको पता लगेगा कि आपने बेबी गर्ल को कंसीव किया है या फिर बेबी बॉय को कंसीव किया है। तो चलिए फ्रेंड, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक गुजारिश ज़रूर करूंगी कि जिस किसी ने भी अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर करना। उससे क्या होगा, हर एक नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक जाएगी और आप मेरी वीडियोस को देख सकते हो। तो फ्रेंड्स चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, जान लेते हैं शुरुआती महीनों से आप कैसे जान सकते हैं कि आपके गर्भ में पल रहा शिशु जो है वो एक बेबी बॉय होगा। तो फ्रेंड्स, जैसे ही आपकी प्रेगनेंसी आपको कंफर्म होती है तो एक या डेढ़ महीने के बीच में अगर आपको कभी ना कभी स्पॉटिंग हुई है, मतलब कि ब्लीडिंग जो है आपको थोड़ी बहुत हुई है एक से लेके तीन महीने के बीच में, या फिर आप डेढ़ महीना इसको लगा लो, अगर इसके बीच में आपको कभी ना कभी एक दो दाग अपनी पैंटी पे दिखाई दिया है फ्रेंड्स, तो ये बहुत ही सटीक लक्षण होता है कि आपकी आने वाली संतान जो है वो एक बेटा होगा। इसके बाद आपके शुरुआती महीनों में आप कैसे जान सकते हैं, तो दूसरा सिम्टम्स ये होता है फ्रेंड्स, जैसे कि आपको सभी को पता है कि गर्भवती महिला जब भी गर्भवती होती है, प्रेग्नेंट होती है, तो उसको उल्टी की शिकायत, चक्कर आना, जी घबराना, बहुत ज़्यादा जो है वो जी मचलाता है। तो अगर आपके साथ भी ये कंडीशन हो रही है बट वो बहुत कम है, ठीक है, क्योंकि बहुत सारी महिलाओं को आपने देखा होगा फ्रेंड्स, वो सिर्फ और सिर्फ उल्टियाँ ही करती रहती हैं, ठीक है। तो अगर आपको चक्कर और वोमिटिंग जो है और आपका जी मचला रहा है तो ये बहुत ही कम है, तो आपकी आने वाली संतान जो है वो एक बेबी बॉय होता है। क्योंकि फ्रेंड्स हमारे घर के बड़े बुज़ुर्ग बोलते हैं जिनको स्टार्टिंग के महीनों में इन चीज़ों की दिक्कत नहीं होती है, मतलब कि जैसे कि उल्टी आना या फिर चक्कर आना या फिर थकान महसूस होना, अगर आपको ये फील नहीं हो रहा है फ्रेंड्स, तो आपकी आने वाली संतान जो है वो एक बेबी बॉय होगा, होगा।
इसी के हम विपरीत बात करेंगे फ्रेंड्स, तो अगर आपको स्टार्टिंग के महीनों से ही बहुत ज़्यादा उल्टी की शिकायत हो रही है तो आपकी आने वाली संतान जो है वो एक बेबी गर्ल होगी। थर्ड लक्षण के ऊपर अगर हम बात करें तो हमें ये पता लगता है फ्रेंड्स के एक से लेके तीन महीने के बीच में अगर आपके फेस के ऊपर बहुत ज़्यादा जो है पिंपल आ रहे हैं, बहुत ज़्यादा नहीं आए हैं या तो फिर एक दो आए हैं आपके पिंपल और आपका फेस जो है ना हल्का सा आपको आपको डर लगने लग गया है, मतलब कि सांवला सा आपकी सूरत लग रही है, आप जो है ना अपने शीशे में अपने आप को देख रहे हैं तो आपको ऐसा लग रहा है कि मैंने तो अभी फेस वॉश किया है और मेरा फेस जो है इतना डल की हो गया है, मेरा फेस जो है मुरझा रहा है। तो इससे आप पता लगा सकते हैं कि आपकी आने वाली संतान जो है वो एक बेबी बॉय होगा। जब आपके गर्भ में फ्रेंड्स बेबी गर्ल होती है तो एक से लेके तीन महीने के बीच में आपके फेस के ऊपर बहुत ज़्यादा निखार आने लगता है, बहुत ज़्यादा आपका फेस जो है ना ग्लो करने लगता है, आपके फेस के ऊपर कोई भी दाने या दाग धब्बे जो है वो नहीं आते हैं। इसके बाद हम चौथे सिम्टम्स के ऊपर बात करेंगे तो वो ये है फ्रेंड्स के पहले महीने से ही आपके बाल जो हैं बहुत ज़्यादा आपको देखोगे कि आप बहुत ज़्यादा बालों से जो है ना अपने परेशान हो जाएंगे। आप अपने बालों को लेके बहुत ज़्यादा दुखी हो जाएंगे। हर घर में, मतलब कि आपके पूरे घर में ना कभी आपके बेड के ऊपर बाल आपको नज़र में आएंगे, कभी आपको ना अपने सोफ़े के ऊपर नज़र में आएंगे बाल। बाथरूम में जब आप हेयर वॉश करोगे फ्रेंड्स तब आपके बहुत ज़्यादा बाल जो है वो झड़ने लग जाएंगे। आप इस चीज़ को देख के बहुत ज़्यादा परेशान हो जाएंगे कि मेरे इतने ज़्यादा बाल जो है वो क्यों झड़ रहे हैं फ्रेंड्स। तो मेरी Pregnancy के दौरान फ्रेंड्स मेरे साथ भी कुछ ये लक्षण हुए थे, जिस चीज़ को मैं बड़े बुज़ुर्गों को बताती थी या अपने घर के फैमिली मेम्बर्स को बताती थी तो वो यही बोलते थे कि आने वाली संतान जो है वो एक बेटा होगा। फ्रेंड्स ये वो लक्षण है जो बेटे होने पे मुझे हुए थे। अब बहुत सारी महिलाओं के साथ ये लक्षण हो रहे होंगे तो उनको नहीं पता होगा कि बे बेटे के लक्षण होते हैं या फिर एक बेटी के लक्षण होते हैं। तो फ्रेंड्स जो ये लक्षण मैं आपको बता रही हूँ, अगर इनमें से आपके साथ कुछ लक्षण भी मिलते हैं तो आपको 80% तक पता लग जाएगा कि आपकी आने वाली संतान जो है वो एक बेबी बॉय होगा। वहीं पे फ्रेंड्स अगर आपके जो इसके विपरीत अगर हम बात करें, इसके अपोजिट हम बात करें तो बोला जाता है कि अगर आपके बाल जो हैं चौथे महीने के बाद बढ़ने लग जाएं, मतलब कि घने होने लग जाएं एकदम से, आपको पता भी नहीं चलेगा कि मेरे बाल जो हैं, जैसे कि फ्रेंड्स मेरी Pregnancy में ना मेरे बाल जो है बहुत ज़्यादा ना लंबे हो गए थे।
चौथे महीने के बाद फ्रेंड्स अगर आपके बालों की लेंथ भी जो है, जो बालों की लंबाई है, वो बहुत ज़्यादा हो जाए और आपके बाल जो हैं वो टूटना बंद हो जाए और आपके बाल मोटे होने लग जाए तो ये लक्षण भी मेरे तरफ से आपको बेटा होने के ही माना जाएगा, क्योंकि मेरी प्रेगनेंसी के दौरान मेरे साथ ये लक्षण बहुत ही सटीक हुआ था। घर वाले सब लोग देख के हैरान हो गए थे कि मेरी बालों की जो लंबाई है वो इतनी ज़्यादा कैसे हो गई। और हमारे घर ही में एक बुज़ुर्ग महिला रहती थी, उन्होंने बताया जब गर्भ में लड़का होता है तो गर्भवती महिला के बाल जो है बहुत ज़्यादा बढ़ने लग जाते हैं फ्रेंड्स। इसके बाद हम बात करेंगे फ्रेंड्स कि हम प्रेगनेंसी के शुरुआती महीने से ही पेशाब के अंदर कौन से बदलाव देखेंगे जिससे आप समझ पाओगे कि आपकी आने वाली संतान जो है वो एक बेटा होगा। तो फ्रेंड्स देखिए, प्रेगनेंसी के स्टार्टिंग महीने से ही अगर आपका पेशाब का कलर जो है वो बदल गया है, मतलब कि वो जो है थोड़ा सा पीला होने लग गया है, डार्क पीला हो गया है और आपको जो थोड़ा सा गाढ़ा लग रहा है अपना पेशाब, तो ये भी एक लड़का होने के लक्षण माना जाता है। बट आप इसको इस चीज़ से कंपेयर कीजिएगा कि आप जो है पानी की मात्रा भी बहुत अच्छी ले रहे हैं और आप कोई मेडिसिन जो है वो ऐसी चीज़ नहीं खा रहे हैं जिससे आपके पेशाब के पे कलर जो है वो कलर आ जाए। क्योंकि आपने देखा होगा फ्रेंड्स, जब भी हम बुखार वगैरह की दवाई खाते हैं या या फिर हम कुछ ऐसी चीज़ खा लेते हैं जिससे हमारा पेशाब जो है ना येलो हो जाता है, तब आपको ये बात नहीं पता लगेगी। आप पानी का इंटेक भी अच्छे से कीजिए और साथ में आपको पेशाब को जो है ना वो रोकना भी नहीं है। जब आप पेशाब को रोकते हो फ्रेंड्स तो आपके पेशाब का कलर भी चेंज हो जाता है, क्योंकि बहुत ज़्यादा आप देर तक जितना पेशाब को रोके रखोगे तो वो आपकी प्रेगनेंसी के लिए बहुत ही ज़्यादा ख़तरनाक हो सकता है और साथ में उसका कलर भी जो है ना वो आपको डार्क ही नज़र में आएगा और आपके पेट के निचले हिस्से में आपको मतलब कि पेड़ों में जो है ना दर्द होने लग जाएगा, क्योंकि बहुत सारी महिला ऐसी होती हैं जिनको ये प्रॉब्लम रात को होती है तो वो रात को जो है ना अपना पेशाब जो है वो रोक लेती हैं, वो आलकस कर जाती हैं, जिससे उनके बच्चे के अंदर बहुत ज़्यादा परेशानी आने की दिक्कत रहती है और वो उनको दिक्कतों का सामना भी करना पड़ता है। तो मैं आपसे ये गुजारिश करूँगी फ्रेंड्स कि अगर आपके पेशाब का कलर आपको चेंज होता हुआ नज़र में आ रहा है, इन सभी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए, तो आपकी होने वाली संतान जो है वो एक बेबी बॉय होगा। बट मैं आपसे ये बोलना चाहती हूँ, प्रेगनेंसी के विदाउट भी आपको यूरिन जो है अपना बिल्कुल भी गर्भवती महिला हो चाहे कोई गर्भवती ना भी हो, तब भी महिला को जो है ना फ्रेंड्स अपना पेशाब ना नहीं रोकना चाहिए, क्योंकि मेरे सामने की ही बात है, जब भी उन महिला ने।
जिनको मैं जानती हूँ वो बहुत ज़्यादा पेशाब जो है ना वो रोक लेती थी, तो उनको जो है ना पथरी होने की दिक्कत हो गई थी और डॉक्टर ने जो उनका पेड़ू होता है, जो वहाँ पे नसें होती है, वो बहुत ज़्यादा सूज गई थी, जिससे उनको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हुई थी और उनका ऑपरेशन भी हुआ था। तो आपको इन चीज़ों को नहीं करना है फ्रेंड्स। रात को अगर पेशाब आए तो आपको बिल्कुल भी आलस नहीं करना है कि हम सुबह कर लेंगे, ठीक है। कभी-कभी क्या होता है कि बहुत ज़्यादा पेशाब का प्रेशर आता है तो उससे जो हमारे पेशाब की थैली होती है वो भी फटने के ज़्यादा चांस होते हैं, तो ये आपकी प्रेगनेंसी के लिए बहुत ही ख़तरनाक हो सकता है। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, चैनल पे पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करना।